शीशिवाय नमस्तुब्यम हर हर महादेव जहु भूले नाथ दोसो शास्त्रों के अनुसार कई ऐसे पौदे होते हैं जो घर में ये दिल लगाए जाते हैं तो घर में सुक्सम्रदी आती है और सौबाकी की भी प्राप्ती होती है जैसे कि हर घर में तुलसी का पौदा होता ह है दीबदान भी किया जाता है तो कोशिश करके आप अवश्य रूप से इन शुप पौदों को अपने घर में अवश्य लगाए अगर जगह है तो वहाँ पर लगाए नहीं तो छट पे इस तरीके से गमले में भी लगा सकते हैं तो दोस्तों सावन के महीने में बेल पत्र क पौदे के पूजन का भी विशेश महत माना जाता है तो देखे मैं यहाँ पर बेल पत्र का पौदा लेकर के आई हूँ यह 20-30 रुपे का आ जाता है नर्सरी से लेकर के आए और उसे इस तरीके से गमले में लगा करके आप पूरे सावन के महीने इनका पूजन कर सकते हैं या फिर जब तक आप चाहें तब तक गमले में स्थापित करके इनका पूजन कर सकते हैं क्योंकि बेल पत्र के पौदे के नीचे बैट करके पूजा करने का बहुत बड़ा विधान माना जाता है बेल पत्र के पौदे के जड़ में दीबदान करने का भी अलगी महत होता है तो देखें ड्रिने जोल पर इस तरीके से कोई भी आप पत्थर रखतें और क्योंकि देखें शुब पौदे के हम स्थापना करें हैं तो यहाँ पर जड़ो में हमें चाहें तो आप एक सिक्का भी रख सकते हैं अक्षत, रोली, चंदल, हल्दी, कुम-कुम यह सारी चीज में माता लक्षमी का वास माना जाता है उसी प्रकार से बेल पत्र के पौदे में यानि की व्रक्ष में माता पार्वती का वास माना जाता है जब हम बेल पत्र को अरपित करते हैं शिवलिंग पर तो यह समझ यह कि हम माता पार्वती के हस्त कमलों को हम भूले नात के हाथों में दे रेए हैं तो इससे भूलनात अत्य दिक प्रसंद होते हैं और हमें खिया हम कज्याधान करते हैं। सब्सावन के नीचे दीपटां करना चाहिए और पूजण करना चाहिए तो मिठी भरने के बाद ही में घमले हैं पमें इस तरीखे से यहाँ पर यह पालतीन जो आई है नर्सरी से वो हटा लूँगी ऐसे बहुत ही इजी है इस पौदे को लगाना और बहुत ज्यादा केर भी नहीं करनी पड़ती है आपको नहीं करनी है क्योंकि देखे थोड़ा सा रेनी सीजन रहता है तो ध्यान रखकर के ही ऐसे आप गंबले में लगा है तो अभी में कोई पानी वगर नहीं डालूँगी इसलिए थोड़ा आपको गीली गीली लग रही होगी पूरे सावन के महीने में आप इनका पूजन करें बहुत ही शुब रहता है जब यह पौदा बड़ा हो जाता है तब आप इसे किसी खुली जगह पर लगा दें जह दें यह बड़ा वरक्ष बन सके तो इस तरीके से देकौए हमने यह पौदा लगा दिया है तो टेली इनका तूसी की तरह पूजन करना चाहिए सुबह के टाइम पूजा करना चाहिए जल अरपन करना चाहिए धूप दिखाना चाहिए और सुबह के टाइम दीपक जलाना कमपसरी नहीं है लेकिन शाम के टाइम तो इस पेड़ के नीचे यानि कि इस पौधे के नीचे अवश्य रूप से दीबदान करना चाहिए तो बहुत इस इंपर साधान सी पूझा की विदियो होती है यहाँ पर देखिए जलका एक कलश ले ले आप चाहिए तो इसमें हलका सा कच्छा दूद भी डाल सकते हैं और एक धूप दीप आप ले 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 देशी ही का दीपक मैंने बनाया है तिल के तेल का भी आप यहाँ प पूझन करें तो सबसे पहले जलर्पित करें जल के अंदर देखिए एक्स्ट्रा आप मीठा ना डालें दूद ना डालें नहीं तो पौदा हमारा खराब हो जाएगा यदि हम इसमें चीटिया लग जाती है तो बहुत जादा नहीं डाले क्योंकि सावन के पूरे महीने हमे इनको जलर्पित करना है और दीपक जलाना है तो बहुत जादा मीठा मीठा ना हो जाए नहीं तो फिर चीटिया लग जाएंगी पौदा खराब हो जाएगा और हमारे मन में कई प्रकार की शंकाय उत्पन हो जाती है यदि ऐसा कुछ होता है होता हो हमारी गलतियों की लग राएं कि यह कहीं इस तरीके से टूटना जाए बहुत ही नाजुक सा पौदा है वस रुपिक अलावा मैंने बांधा नहीं है और पित कर दिया है उसके बाद में हम चंदन से तिलक करेंगे और ऐसे देखिए इस तरीके से तिलक करें दूप दिखा देंगे बहुत सावन के महीनी करें सोमवार के दिन भी आप पूजन कर सकते हैं बेल पत्र का और आप 14 के दिन भी पूजन कर सकते हैं या फिर शिव भगवान की कोई भी वरत पूजन आप करते हैं तो उस दिन भी आप बेल पत्र का पूजन कर सकते हैं शिव महापुरान और लिंग पुरा समाप्त हो जाता है और घर में रहने वाले सभी सदस्यों को अक्षे फल्गी प्राप्ति होती है जिस स्थान पर बेल पत्र का पौधर लगाया जाता है वह काशी तेर्द के समान पवित्र और पूजने इस्थल बन जाता है और घर के सभी प्रकार की जितनी भी तंत्रमंत्र जब बादाएं होती हैं उसे में मुक्ती हो जाती है घर की और खर की सारी नेगेटिविटी दूर हो जाती है ऐसे मैं यह दिए आपके घर में बेल पत्र लगाने की जगण नहीं है तो आप किसी गंले में भी इस पौदे को लगा सकते हैं बहुत सारे शुब पौदें है जो आपके साथ में शेयर करूँगी कोई वीडियो आपको ज़रूर दिखाऊगी कि मैंने कौन-कौन से शुप पौदे लगाए हैं जो कि घर के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्रक होते हैं घर में सुख सम्रद्धी लाने के लिए और दिखिए इस तरीके से हम जब पूजा क शक्तियों का विनाश भी हो जाता है और किसी प्रकार की शत्रू की बाधा हो या फिर किसी प्रकार की तंत्रमंत्र की बाधाएं आदी हमारे घर पर किसी ने कुछ कराया हो उसका प्रभाव भी समाप्त हो जाता देखिए हमने आप धूप दीप जला दिये पुश परपित क और भोग प्रसाद में आप चीनी आदी साइड में रख दे गमले में पौधे में ना डाले नहीं तो पौधा हमारा खराब हो जाएगा प्रात्नगर एक शमाय आचनक करें देखे बिल पत्र के पौधे का पूजन करने से घर में लगाने से चंद्रमा की बुरी दर्शाओं से भी हमें मुक्ती प्राप्त होती है और परिवार के सभी सद्से समाज में उच्च समान के भी भागी बनते हैं उच्च समान की प्राप्ती होती है बहुत ज़्यादा शुब रहता है दोस्तो जो तिस शास्त्र के अनुसार जिस घर में बेल पत्र का पौधा होता है उस घर क सदस्यों की छंद्रमा की बुरी द्रस्टी का भी शिकार नहीं होते हैं घर का हर सदस्य यशर्षी ऻिविवी बनता है और समाज मेन उष्च संवान की प्राप्ती होती है और किस दिन हमें अस्टमी को पूर्णी मातिती को और अमावस को बेल पत्र नहीं तोड़ना चाहिए तो इन बातों को हमें ध्यान रखना चाहिए तो आई होप वीडियो आपको अच्छा ग्यानवर्धक लगा होगा दोस्तों आप भी इसी प्रकार से सावन के महीने में बिल पत्र के पौधे को लगाईए और उनकी सेवा कीजिए उनकी पूझा कीजिए इसे बोलेनात बाबा बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं और अगर आप नहीं लगा पा रहे हैं तो जहाँ पर भी मंदिर में शिवाले में आप पूझन करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपको बेल पत्र का पेड़ यदी मिल जाता है तो आप वहाँ पर भी पूझन कर सकते हैं तो वीडियो अच्छा लगाया तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़ए ज़दा शेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में ओम नमस्षिवा अवर्श लिगें दोस्तों मिलते हुए नेक्स वीडियो में तब तक के लिए शीर शिवाय नमस्तु ब्यम हर महादेव जेहु भूलेनात